नमस्कार, आप देख रहे हैं बिहार झारखंड का number one YouTube channel live cities और मैं हूं आपके साथ साहेब अली। 6 मई यानी कि कल सोमवार के दिन मधुबनी लोकसभा सीट पर चुनाव होने हैं। पांच लोकसभा सीटों पर मतदान होंगे, जिसमें मधुबनी की सीट भी शामिल है। अब मधुबनी की लोकसभा सीट पर Shakeel Ahmad, जो कि कांग्रेस के नेता हैं, उनको लेकर के कांग्रेस की तरफ से कोई बयान नहीं आ रहा है। आखिरकार Shakeel Ahmad जो है वो महागठबंधन के लिए मधुबनी लोकसभा क्षेत्र में मुश्किल बन ही चुके हैं, क्योंकि बद्री पूर्वे वीआईपी के टिकट पर वहां से चुनाव मैदान में है, महागठबंधन के कैंडिडेट हैं और Shakeel Ahmad कांग्रेस की तरफ से हैं, कांग्रेस के नेता हैं, लेकिन निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं मधुबनी लोकसभा सीट पर। वो पहले ही अपने राष्ट्रीय प्रवक्ता पद से इस्तीफा दे चुके हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि कांग्रेस की तरफ से ना ही आलाकमान से कोई संदेश आ रहा है, ना ही कांग्रेस के बिहार में सीनियर लीडर कुछ भी Shakeel Ahmad पर बोलने को तैयार हैं। कुल मिलाकर के चुप्पी साधी गई है। अब देखिए, नुकसान यहां पर होता है कि बद्री पूर्व महागठबंधन के कैंडिडेट हैं, महागठबंधन में कांग्रेस भी साथ में है। Shakeel Ahmad कांग्रेस के नेता हैं, लेकिन निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं। वीआईपी के मुखिया mukesh sahani तो कह रहे हैं कि वो भाजपा को मदद करेंगे, भाजपा की सहायता करेंगे जीत हासिल करने में, लेकिन कांग्रेस की तरफ से कोई कुछ भी बोलने को तैयार नहीं है। कहीं ना कहीं Shakeel Ahmad के निर्दलीय चुनाव लड़ने से जो सीधा नुकसान होगा वो बद्री पूर्वे को होगा और अगर Shakeel Ahmad वहां से नहीं जीतते हैं या फिर मैदान में ही हैं, इससे ही बीजेपी को या एनडीए को फायदा वहां से मिलता दिखाई दे रहा है। तो कुल मिलाकर के अशोक कुमार यादव वहां से चुनाव लड़ रहे हैं, एनडीए कैंडिडेट हैं, उनको फायदा मिल सकता है। अब बात यहां पर कर लें कि महागठबंधन में किस तरह के हालात बन रहे हैं, तो महागठबंधन में जो हालात बन रहे हैं वो मधुबनी लोकसभा सीट पर काफी हलचल तेज है। वीआईपी को लग रहा है कि वहां से वो नुकसान हो सकता है। Shakeel Ahmad कह रहे हैं कि भाजपा को नहीं हरा पाएंगे बद्री पूर्वे, जो कि वीआईपी कैंडिडेट हैं, इसलिए मुझे मैदान में आना पड़ा क्योंकि मैं चाहता हूं कि भाजपा यहां से चुनाव नहीं जीते। अब देखना यह होगा कि कांग्रेस की तरफ से कोई बोलने को कब तैयार होता है। कल वोटिंग है, कल पांच लोकसभा क्षेत्रों में मतदान होने हैं, बिहार की पांच लोकसभा सीटों पर मतदान होने हैं। कुल मिलाकर के मतदान की तैयारियां कर ली गई हैं, प्रचार प्रसार का सिलसिला भी काफी जोर शोर से चलता रहा। लेकिन इस बीच बड़ी खबर यह है कि मधुबनी लोकसभा सीट पर निर्दलीय चुनाव लड़ रहे डॉक्टर Shakeel Ahmad को लेकर के कांग्रेस कुछ भी बोलने को तैयार नहीं है, चुप्पी साध रखी है। देखना होगा कि Shakeel Ahmad के दावेदारी से, Shakeel Ahmad के मैदान में उतरने से, Shakeel Ahmad के खुद महागठबंधन के कैंडिडेट खिलाफ चुनाव लड़ने से कितना घाटा महागठबंधन को होता है, कहीं इसका फायदा सीधे तौर पर भाजपा को ना मिल जाए। आप Live Cities साथ बने रहिए, हम आपको बिहार समेत देश दुनिया की तमाम खबरों से लगातार अपडेट रख रहे हैं। हमारे यूट्यूब चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिना देरी किए सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि कल छह मई को पांच लोकसभा सीटों पर चुनाव के साथ साथ बिहार की सभी चालीस लोकसभा सीटों पर महाकवरेज सिर्फ और सिर्फ Live Cities आपको दे रहा है। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ही साथ Facebook पेज को लाइक करें, क्योंकि हर छोटी बड़ी खबर की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और विस्तार से खबरों को पढ़ने के लिए live cities dot in पर जाएं। धन्यवाद।